मैं आपके एक एक पार्ट को खूबसूरत बनाना चाहती हूँ, साथ ही चाहती हूँ कि हर पार्ट आपके लिए सौभाग्य भी लेकर आए। आपके चेहरे की बात तो मैंने कई बार की है, लेकिन आज मैं आपके पैरों की बात करूंगी। आपकी हथेली नहीं, आपके पैर में छिपी है किस्मत के बारे में आज बताऊंगी। आपके पैरों को हीरोइन जैसे हॉट बनाने का तरीका भी होगा। मैं आपको हमेशा हाथ की लकीरों के बारे में बताती हूँ, है ना? लेकिन क्या आप जानते हैं आपके पैर भी किस्मत का राज खोलते हैं? आज मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाली हूँ जिससे आपने शायद पहले कभी ना सुना हो। एक एक करके समझिएगा और अपने पैरों से मिलाइएगा। पैरों में अंगूठे से घटती कड़ी में उंगलियां होती हैं, यानी कि इस तरह से स्लोपिंग फिंगर्स होती है, तो ये दूसरों पर हावी होने की कोशिश करते हैं। ऐसे पैर की शेप ज़्यादातर जिनकी होती है, ऐसे लोग जो हैं ये एहसान जताने वाले होते हैं। इस तरह के पैर वाले लोग यही चाहते हैं कि हर जगह उन्हें पूरा मान सम्मान मिले और सभी उनकी बात माने। अगर घर परिवार या समाज में कोई इनकी इच्छा के हिसाब से नहीं चलता तो इन्हें गुस्सा आ जाता है। इस तरह के पैर वाले लोग अपने जीवन साथी पे ज़रूरत से ज़्यादा हावी होते हैं। जिन लोगों के पैर में अंगूठा और उसके पास वाली दो उंगलियां बराबर हों और बाकी उंगलियां छोटी हों, तो ऐसे लोग बहुत मेहनत करते हैं। मेहनत के बल पर ही इन्हें मान सम्मान भी मिलता है। ऐसे पैर वाले इंसान दूसरों के काम की तारीफ भी करते हैं और इन्हें मेहनती लोग पसंद भी करते हैं। जिन लोगों के पैर के पास वाली अंगूठे के पास वाली जो उंगली है वो ज़्यादा बड़ी होती है और बाकी उंगलियां छोटी होती है, मतलब ये उंगली टॉलेस्ट होती है, ये किसी भी काम को यूनिक तरीके से करना पसंद करते हैं। काम के संबंध में इनकी प्लानिंग बहुत अलग और बेस्ट होती है। जिन लोगों के पैर में अंगूठा लंबा और बाकी उंगलियां छोटी होती हैं और बाकी पैर की उंगलियों की जो लंबाई है ये भी ऑलमोस्ट बराबर होती है, ये इंसान जो है ये बहुत कूल माइंडेड होता है। इन्हें किसी भी काम को ठंडे दिमाग से करना पसंद होता है। ये लोग कभी भी एकदम से नाराज नहीं होते। ये लोग विरोधियों पर शांति के साथ ही जीत हासिल करने वाले होते हैं। अब एक और सिचुएशन देखिए, जिन लोगों के पैर में अंगूठे के पास वाली उंगली ज्यादा लंबी हो और उसके बाद वाली जो उंगली है वो थोड़ी छोटी और बाकी उंगलियां छोटी हो, ऐसे लोग एनर्जेटिक होते हैं। आमतौर पर ऐसे लोग क्रेजी होते हैं। ये किसी भी काम को पूरे जोश और ऊर्जा के साथ पूरा करते हैं। देखिए ना कितने तरह तरह के पैर होते हैं। किसी के पैर मुलायम, किसी के पैर गोरे, किसी के लंबे, किसी के चौड़े, है ना? आखिर ये पैर कहते क्या हैं? सामुद्रिक शास्त्र के मुताबिक पैर भाग्य या दुर्भाग्य और भविष्य का संकेत देते हैं। आइए जानते हैं।
पैर के तलवे मुलायम और कोमल हो तो समझ लें कि जातक का भविष्य उज्जवल है। उन्हें घर तरह की सारी सुख सुविधाएं बड़ी आसानी से मिलने वाली हैं। जिनके पैरों की उंगलियां एक दूसरे से दूर दूर हों, उन्हें जीवन में आर्थिक समस्याओं से जूझना पड़ता है। कुछ भी पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। पैरों की उंगलियां आपस में सटी हुई हों तो ऐसा समझा जाता है कि ऐसे लोग भाग्य के धनी होते हैं। सारी खुशियां झक मारकर उनके कदम चूमती है। पुरुषों के लिए अगर अंगूठे से सटी हुई उंगली अंगूठे से लंबी हो तो पत्नी उनकी हर बात मानती है, लेकिन अगर किसी महिला के अंगूठे से सटी हुई उंगली अंगूठे से लंबी हो तो उनके पति जिंदगी भर उनकी हर बात मानते हैं। पैर की ऊपरी हिस्सा अगर थोड़ा सा राउंड शेप लिए हुए हो तो ऐसे लोगों को धन या पैसों की कोई दिक्कत नहीं होती। अपने चेक कीजिए, पैरों की सारी उंगलियों में अगर सिर्फ अंगूठा बाहर की तरफ कुछ ज्यादा निकला हुआ हो तो समझिए कुछ ना कुछ दुर्भाग्य जरूर है। कुछ लोगों की पैर की नसें दिखाई देती हैं, कहते हैं कि ऐसे पैर जल्द बुढ़ापे का संकेत देते हैं। फटे हुए पैर दुर्भाग्य का संकेत देते हैं। इससे घर में दुख, तकलीफ, धन संपत्ति की हानि होती है, स्वास्थ्य का बिगड़ना लगा रहता है। जिन पैरों की उंगलियां बिल्कुल शेप में और मांस ली हुई होती है वो बड़े ही शांत चित्त के होते हैं और जीवन में ज्यादा उठा पटक उन्हें पसंद नहीं होती। ऐसे हालात में इनको अपनी अपनी सिचुएशन को काट कर उस हिसाब से चलना पसंद करते हैं, अपने लिए बैलेंस रास्ता निकाल लेते हैं।